अस्सलाम वालेकुम student, welcome to my YouTube channel Discover Education. आज की इस वीडियो में हम फिजिक्स 101 के लेक्चर नंबर 39 और 40 को डिस्कस करेंगे। लेक्चर की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। स्टूडेंट्स, हमने 39 लेक्चर्स में स्पेशल रिलेटिविटी के फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करना है और सेकंड जो है पार्ट इसका 40 लेक्चर में है, तो इसी वजह से एक ही वीडियो में दोनों लेक्चर्स को हम जो है कवर करेंगे। लास्ट 36 से 38 लेक्चर्स तक हमने थर्मोडायनामिक्स के रिलेटेड जो है वो स्टडी किया था। तो 36, 37 और 38 लेक्चर्स की एक ही वीडियो मौजूद है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। बाकी स्टूडेंट्स, आप लोग लेक्चर्स को लाइव वॉच किया करें, डाउनलोड ना किया करें। और ये जो मैं आपको हर लेक्चर्स में ही कहती हूँ, तो काइंडली आप इस पर जो है अमल भी करें, क्योंकि ये एक ही चीज़ होती है जो कि वाच टाइम में मिलना होता है, लेकिन वो भी जो है आप के लिए अगर हम इतनी कर रहे हैं मेहनत तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि थोड़ा सा हमें सपोर्ट करें। चलिए हम लेक्चर की तरफ चलते हैं। हमारे पास जो है स्पेशल रिलेटिविटी है क्या बेसिक, और ये किसने डिस्कवर की थी, ठीक है। तो हम इन सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो है स्पेशल रिलेटिविटी अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो है वो क्रिएट की थी। आइंस्टाइन का जो है आपने एक आइंस्टाइन इक्वेशन भी पढ़ी होगी जो कि अपनी इन दो कामों की वजह से बहुत फेमस हुआ था। आइंस्टाइन इक्वेशन थी E is equal to M C square, ठीक है। तो यहाँ पे जो है उसने कहा कि when he was a very young man in 1905, यानी 1905 में जबकि वो यंग था, तब उसने जो है वो एक ये स्पेशल रिलेटिविटी थ्योरी को ईजाद किया था। It is the one of the most solid pillars of physics and has been tested thousand of times. यानी ये जो है बेसिक फिजिक्स का जो है पिलर हम कह सकते हैं, जो कि स्पेशल रिलेटिविटी थ्योरी है, और इसने काफ़ी इनकलाब बर्पा किए थे। ये बेसिकली स्पेस और टाइम, मास और एनर्जी से रिलेटेड थी, ठीक है। और ये फास्ट मूविंग पार्टिकल जो कि इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स होते हैं, उनको समझने के लिए इसने जो है वो इसको ईजाद किया था। अब नेक्स्ट हमारे पास इसका सेकंड पार्ट आ जाता है। रिलेटिविटी जो है वो डील करती है टाइम और स्पेस के लिहाज से। इसने जो है वो ये सोचा था कि कोई भी जो है अगर किसी भी चीज़ को उसके टाइम के लिहाज, सॉरी स्पीड ऑफ लाइट के लिहाज से अगर मूव करवाया जाए तो वो कांस्टेंट रहती है। सबसे पहले जो है दो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ है, आपको वैसे ही पता है कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हमारे पास कौन कौन सी होती है, ये आप पीछे पढ़ के आए हैं। टाइम और डिस्टेंस को इसको हम डिस्कस यहाँ पे करेंगे। टाइम, उसने कहा था कि टाइम को हम कोई भी ऐसी चीज़ जो कि बार बार रिपीट हो तो उसके लिहाज से हम टाइम को मेजर कर सकते हैं, जैसे कि heart beat, pendulum, vibrating quartz crystals, ठीक है, rotation of the earth around its axis, यानी एक सीक्वेंस के साथ वो रिपीट हो रही है। जिस तरह जो है वो देखिए संडे जो है वो एवरी सिक्स डेज आफ्टर जो है वो संडे आता है, तो आपको पता है कि वो बिल्कुल रिपीट हो रहा है, एक सीक्वेंस के साथ रिपीट हो रहा है। ऐसा नहीं हुआ कि चार दिन बाद संडे आ गई, पाँच दिन बाद, यानी छः दिन बाद संडे आता है, तो वो हम कह सकते हैं कि एक सीक्वेंस के साथ चल रहा है। इसी तरह जो है वो क्लॉक की आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, उसमें जो नीडल्स है वो मूव कर रही होती है अपनी सीक्वेंस के साथ, तो उसके लिहाज से जो टाइम को मेजर किया जाता है तो ये इसने जो है अपने बयान किया था, ठीक है।
नेक्स्ट डिस्टेंस डिस्टेंस बेसिकली होता है दो पॉइंट्स के दरमियान जो है वो शॉर्टेस्ट या लॉन्गेस्ट जो है वो हम कह ये कह सकते हैं कि दो पॉइंट्स के दरमियान ज़्यादा से ज़्यादा फासला। इसकी एग्जांपल जो है मैं आपको हेल्प यहाँ पे बताती हूँ। देखिए फॉर एग्जांपल
मिसाल के तौर पर हमारे पास ये दो पॉइंट है, ए एक को ए का नाम देंगे, दूसरे को बी का। अब जो है यहाँ से यहाँ तक मूव करना है, तो जब ट्रैवल करेंगे अगर तो ये जो है वो हम कह सकते हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस इस तरह जो है वो ट्रैवल करता हुआ जो है वो अपने बी पॉइंट यानी मंजिल तक पहुंच गया, इसको हम कहेंगे ये डिस्टेंस है, ठीक है, ये उसने फासला तय किया है। और अगर जो है ये वाला डिस्टेंस बिल्कुल शॉर्ट डिस्टेंस पे कवर हो, यानी बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में जिस तरह ये जा रहा है, तो इसको हम कहेंगे ये हमारे पास जो है वो डिस्प्लेसमेंट है। और एक चीज़ आपने हमेशा याद रखनी, डिस्प्लेसमेंट हमेशा वेक्टर क्वांटिटी होती है और डिस्टेंस जो है वो स्केलर है। तो ये इसमें बेसिक डिफरेंस था, ठीक है।
डिस्टेंस को हम जो है ना इस टर्म में भी ले सकते हैं कि दो पॉइंट्स के दरमियान जो लेंथ है वो डिस्टेंस कहलाती है, ठीक है। तो आप ये डेफिनेशन अगर आपको आती है कि दो पॉइंट्स के दरमियान शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है तो वो डिस्प्लेसमेंट होगा। ये आपने इसके भी बेसिक डिफरेंस अपने माइंड में रखना है। बाकी ये जो अभी मैंने आपको बताया है यहाँ पे सारा कुछ मेंशन है, आप इसको रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट नंबर थ्री आ जाता है। इसमें न्यूटन और आइंस्टाइन ने अपनी अपनी ऑब्जर्वेशन को पेश किया था और न्यूटन का कहना था कि जो टाइम है ये होल यूनिवर्स के लिए फिक्स है, ठीक है। Newton had believed that there was one single time for the entire universe. In other words time was absolute and could be measured by one clock held somewhere in the centre of the universe. जो मैंने आपको अपनी वर्डिंग बताया है, बस आपको अगर उसकी समझ आ गई है तो ठीक है। यानी न्यूटन का कहना था कि टाइम जो है वो होल यूनिवर्स के लिए फिक्स है, लेकिन आइंस्टाइन ने जो है कहा था कि टाइम फिक्स नहीं है। अगर कोई भी बॉडी या ऑब्जेक्ट स्पीड ऑफ लाइट के साथ मूव करता है तो उसके लिए टाइम जो है वो रुक जाता है। आइंस्टाइन जो है, ये जो वर्डिंग थी आइंस्टाइन की, ये काफ़ी जो है हैरान कुन थी काफ़ी साइंटिस्ट के लिए कि टाइम जो है फिक्स कैसे नहीं है। हालांकि हमारे अपने माइंड्स में भी यही आता है कि टाइम जो है फिक्स है, कांस्टेंट है, लेकिन आइंस्टाइन का कहना था कि टाइम फिक्स नहीं है। Showing that the time and space are not absolute quantities but depend on the speed of your reference frame. ठीक है, ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस बेसिकली दो तरह के होते हैं, एक इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है और एक non inertial frame of reference होता है। इसमें भी आपको एमसीक्यूज आ सकता है, यहाँ पे आपके हैंड नोट्स में क्लियरली मेंशन नहीं है, लेकिन ऐसे एमसीक्यूज आते हैं तो मैं आपको वैसे बता देती हूँ। जो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है उसमें एक्सेलरेशन जो है हमेशा जीरो के इक्वल होता है और non inertial frame of reference में acceleration does not equal to zero, यानी जीरो के इक्वल नहीं होता, तो वहाँ पे हमारे पास non inertial frame of reference आता है।
नेक्स्ट हमारे पास फोर्थ पॉइंट है, इसमें इवेंट की डेफिनेशन आपको पता चाहिए इवेंट क्या है। An event is something that happens at some point in space at some time, यानी किसी टाइम या स्पेस में कोई वाक़या रूनुमा हो तो इसको हम इवेंट कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जी एक्सिस है, थ्री डायमेंशनल है और यहाँ पे पी एक पॉइंट है, ठीक है। अब एक्स एक्सिस के लिहाज से ये किस पॉइंट पे है और वाई एक्सिस के लिहाज से ये पोज-, किस पोजीशन पर है, तो ये हमारे पास हम कह सकते हैं कि इसका फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ से आपके एमसीक्यूज आ सकते हैं कि गैलीलियन कोऑर्डिनेट क्या होता है। वो basically x bar is equal to x minus v t, y bar is equal to y minus z t और इसी तरह जी का भी आ जाएगा। तो ये हमारे पास गैलिलियन सॉरी गैलीलियन कोऑर्डिनेट इक्वेशन होती है, ट्रांसफॉर्मेशन होती है। तो ये एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने पॉइंट पे रखना है। नेक्स्ट हमारे पास जो है पॉइंट नंबर सेवन आ जाता है। ये सारी पुरानी चीज़ें हैं जो कि हमने लास्ट लेक्चर्स में डिस्कस की है कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है और ये जो है ट्रैवल करती है। आपको पता है कि speed of light two point nine zero multiply ten power eight metre per second होती है, ठीक है। हमारे पास एट पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। इसमें जो है वो आइंस्टाइन ने कुछ पॉस्टुलेट्स अपने बयान किए थे, कुछ अजम्पशंस दी थी, तो ये हमारे पास दो अजम्पशंस है। फर्स्ट है the laws of physics have the same form in all inertial frames. अब देखिए लॉज ऑफ फिजिक्स जिस तरह वेलोसिटीज के लॉज है, आपने पढ़ा होगा law of conservation of mass, law of conservation of energy, acceleration के लॉज है, जितने जो है मैकेनिक्स फिजिक्स में लॉज है तो वो सेम है तमाम इनर्शियल फ्रेम्स में, ठीक है। और इनर्शियल फ्रेम्स मैंने आपको भी बताया है। In other words there is no constant velocity frame which is preferred और better than any other. Second है जो स्पीड ऑफ लाइट है वैक्यूम में, the speed of light in vacuum has the same value in all inertial systems, यानी जितने भी इनर्शियल सिस्टम्स हैं उसमें स्पीड ऑफ लाइट सेम है जिस तरह के वैक्यूम में है, खला में है, स्पेस में है। Independent of the relative motion of source and observer, यानी ये जो है वो सोर्स और ऑब्जर्वर पर, अ, की मोशन पर डिपेंड नहीं करती। अब सोर्स और ऑब्जर्वर यहाँ पे क्या है, फॉर एग्जांपल, अ, आपके पास एक लाइट है, वहाँ से जो लाइट इमिट हो रही है, खारिज हो रही है, तो वो सोर्स है, और अगर आप उस लाइट को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आपको ऑब्जर्वर कहा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे इसको हम इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं, ये जो नीचे मेंशन है। इन पॉइंट्स पे कुछ एग्जांपल्स ही डिस्कस की गई हैं जिनको हम इसके थ्रू देखते हैं। देखिए फॉर एग्जांपल दो हमारे पास वॉच क्लॉक है जो कि यहाँ पे ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, ये जो कि कुछ डिस्टेंस पे है, डिस्टेंस यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है nine multiply ten power ten metre, ठीक है, इतने डिस्टेंस पर है। और इसकी स्पीड ऑफ लाइट आपको पता है कि three multiply ten power eight metre per second है। यहाँ पे अभी हमने स्पीड ऑफ लाइट पढ़ी है तो आपने कंफ्यूज नहीं होना कि वो तो हमारे पास टू पॉइंट समथिंग था, क्योंकि ये जो है ना वो राउंड ऑफ किया हुआ है। अभी मैंने आपको, अ, ये देखे यहाँ पे जो है ना उन्होंने राउंड ऑफ किया हुआ है, लेकिन जो एक्चुअली होती है वो three multiply ten power eight metre per second है, ठीक है। तो आप लोगों ने इस पर कंफ्यूज नहीं होना। अब देखिए हमारे पास दो वॉच क्लॉक है, ए है और ये बी है। अब दोनों को जो है बी से जब ए तक डिस्टेंस कवर करेंगे तो वो उसको पहले जो इस पे टाइम था वो टू पॉइंट फाइव, फाइव फाइव जो है वो दो बज के पचपन मिनट थे। लेकिन जैसे ही वो ए पॉइंट पे आएगा तो जो है वो तीन बजे बज गए होंगे, क्योंकि पाँच मिनट जो है उसको ट्रैवल करने में लगे हैं। तो इसको हमने पाँच मिनट हमें कैसे पता चला कि पाँच मिनट जो है वो लाइट को ट्रैवल करने में लगे हैं? तो इसका फार्मूला हमारे पास होता है डी ओवर सी। सी आपको पता है स्पीड ऑफ लाइट को रिप्रेजेंट करता है, डी यहाँ पे दिया हुआ है, आपने सिंपल इसको डिवाइड करना है, आपके पास फाइव मिनट आ जाएंगे। ठीक है, तो ये सारा कुछ इसी में बयान किया गया है। नेक्स्ट हमारे पास जो है एग्जाम्पल है, इसको भी हम इस डायग्राम की हेल्प से भी आपको बता देती हूँ, क्योंकि वही सारी चीज़ें जो है इस पर बताई हुई है। वैसे स्टूडेंट्स आप लोग के एग्जाम्पल्स नहीं आ रही पेपर में, लेकिन फिर भी आपके जो है नॉलेज के लिए भी आपको इन्फॉर्म कर देती हूँ। फाइनल फार्मूलाज आपने अच्छे से याद करने हैं, वो मैं आपको ऑलरेडी भी बता चुकी हूँ। फॉर एग्जाम्पल एक ट्रेन है और उसकी छत पे जो है वो एक लाइट है, बल्ब है, ठीक है। जैसे ही वो ऑन होगा तो उसकी जो रोशनी होगी वो फ़ौरन जो है वो ज़मीन पर आएगी, ठीक है। ज़मीन से बना के उस ट्रेन के बिल्कुल जो है हमें नीचे सीट्स पे जो बैठे हुए मुसाफिर हैं, पैसेंजर्स हैं, उनको जो है वो ऊपर लाइट पड़ेगी। अब देखिए इसी तरह जो है वो बाहर एक खड़ा शख्स है ट्रेन के बाहर, वो सारी इस फिनोमिना को देख रहा है कि लाइट जो है वो किस स्पीड से आई है, यानी लाइट जो है वो टाइम के साथ ही स्पीड, जिस स्पीड से आ रही है उसको हमने फाइंड करना है। तो इसका हमारे पास फार्मूला होता है del T is equal to H over C, यानी ऑब्जर्वर के जो बाहर खड़ा है उसके अकॉर्डिंग जो फार्मूला हमारे पास ये बनेगा। तो आपने इसको एक बार फार्मूला उसको देख लेना है, ठीक है, क्या इसका फाइनल फार्मूला बनता है। इस तरह नेक्स्ट जो है वो आपको एग्जांपल मेंशन की गई है, वो भी इसी तरह है। ये रिलेटिविस्टिक फैक्टर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि one over square root one minus V square over C square. V square velocity होती है, सी स्क्वायर जो है स्पीड ऑफ लाइट है, and is the number that is always bigger than one. तो आपके एमसीक्यूज में ये बहुत ज़्यादा आया हुआ है, मैंने देखा भी है, तो आपने ना इसको रिलेटिविस्टिक फैक्टर को अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। इसी तरह जो है हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल आ जाती है। ये भी एक ट्रेन है, यहाँ पे जो है वो एक लाइट जो कि बल्ब लगा हुआ है और ये इसके सामने बिल्कुल मिरर है। लाइट क्या होगी कि मिरर के साथ जैसे ही ऑन करेंगे, टकराने के बाद वापस अपनी उसी पोजीशन में आ जाएगी। हमने जो है वो लास्ट लेक्चर्स में रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन और रेडिएशन इन सबको डिस्कस किया था, तो वहीं पे आपने देखा था, मैंने आपको बताया था कि लाइट जब भी टकराती है मिरर से तो वो वापस अपनी उसी पोजीशन पे आ जाती है टकराने के बाद। तो मिरर के साथ जैसे ही लाइट टकराएगी तो वापस आ जाएगी। देखिए जब लाइट को ऑन किया तो इसकी वेलोसिटी जो है, इसको हम कह सकते हैं कि जो है वो सॉरी डिस्टेंस इसने कवर किया तो कह सकते हैं एक्स है, और फिर वापस उसने डिस्टेंस दोबारा कवर किया है टकराने के बाद, तो हम उसको कह सकते हैं कि एक्स टू है। एक्स वन और एक्स टू को जब हम डिफरेंस लेते हैं तो हमारे पास डेल एक्स आ जाता है। डेल एक्स रिप्रेजेंट करता है कि चेंज इन डिस्टेंस, ठीक है। तो अब अगर हम इसका फार्मूला जो है वो देखिए, डेल टी टू यहाँ पे बेसिकली डेल टी वन जो है टाइम था, पहला फर्स्ट टाइम था del x over C minus V, यानी जिस वेलोसिटी के साथ वो गई है तो वो सी माइनस हमारे पास वी भी आ जाएगी। इसी तरह जो है वो डेल यहाँ पे आप देख सकते हैं टू डेल एक्स रिप्रेजेंट किया गया है। टू डेल एक्स इसलिए रिप्रेजेंट किया गया है क्योंकि एक बार उसने डिस्टेंस कवर किया और फिर दोबारा उसने टकराने के बाद किया, तो हम इसको लिख सकते हैं two del x over c is equal to one minus v square over c square. तो इसके जो है वो एक पूरी इक्वेशन है, जस्ट आप इसका फार्म, फार्म, फाइनल जो फार्मूला है वो याद कर लें, जो कि हमारे पास ये आता है del x over square root one minus v square over c square. यानी क्योंकि v square over c square इसलिए है, ट्रेन भी मूव कर रही है, लाइट जो है इसके साथ मिरर के साथ टकराई तो जाहिर सी बात है मिरर भी थोड़ा सा आगे मूव करेगा, और जब वापस आएगी तो क्योंकि ट्रेन मूव कर रही है तो ये पीछे जो उसका बैक साइड है वो तकरीबन इधर आ चुका होगा, जो कि ये डॉटेड लाइन शो की होती की है ये, ठीक है। तो ज़्यादा डीपली कॉन्सेप्ट्स पे जाने की जरूरत नहीं है, जस्ट इसका ये वाला फाइनल फार्मूला याद करें और अपने इसमें से कॉन्सेप्ट्स क्लियर करें। नेक्स्ट हमारे पास थर्टीन पॉइंट आ जाता है, इसमें जो है वो, अ, लोरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन थर्टीन और फोर्टीन पॉइंट पे है, तो ये हम फोर्टीन लेक्चर में अभी डिस्कस करेंगे, तो इसी को हम उधर ही देखते हैं, ठीक है। ये देखिए लेक्चर नंबर फोर्टीन नेक्स्ट हमारे पास स्टार्ट होता है, जो कि स्पेशल रिलेटिविटी का सेकंड पार्ट है। इस पे लोरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन क्या है इसको देखते हैं। लोरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो, अ, आपने इसमें, अ, जो है डिफरेंस याद रखना है। पीछे हमने लोरेंट्स फोर्स पढ़ा था जिसमें सब ऑफ मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड का जो सब था उसको लोरेंट्स फोर्स कहते थे, लेकिन यहाँ पे लोरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन है तो इसकी जो है हमारे पास इक्वेशंस है वो चेंज है, ठीक है। तो आपने ना इसकी इक्वेशंस को याद रखना है जो कि, अ, यहाँ पे है x bar is equal to omega into x minus v t and t bar is equal to omega t minus v over c square x. अब यहाँ पे जो है वो एक्स बेसिकली डिस्टेंस है, टी टाइम है। डिस्टेंस यानी किसी स्पेस में से किसी जगह में से कितना डिस्टेंस है और टाइम, ठीक है। Suppose we take the space interval between two events. अभी हमने इवेंट का भी देखा था कि किसी टाइम या स्पेस में कोई वाकया रूनुमा हो रहा तो उसको हम इवेंट कहते हैं। हमने यहाँ पे फर्ज किया कि जो है वो दो इवेंट्स लेने हैं, डेल एक्स हमारे पास जो है इवेंट्स पे x one minus x two आ जाएगा और टाइम इंटरवल जो है वो दो टाइम इंटरवल है तो t one minus t two है। तो इस वजह से ये जो हमारे पास इक्वेशंस है ये दो बन सकती है, यानी ये हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी del t bar is equal to omega del t minus जो है वो, अ, minus v square over c del x. इसी तरह डेल एक्स की बार जो है वो omega del x into minus v del t. ये आपने इक्वेशन जो है ना ये ऊपर वाली दोनों आपने अच्छे से याद करनी है क्योंकि इसी से रिलेटेड ही आपके नेक्स्ट लेक्चर्स में, अ, डिस्कस किया गया है। यहाँ पे दो पार्टिकल केसेस है। पहला जो है कि दो इवेंट्स हैं जो कि सेम जगह पे अकर हो रहे हैं, क्योंकि सेम प्लेस है तो हमारे पास डेल एक्स जीरो हो जाएगा, लेकिन टाइम डिफरेंट है, अगर टाइम डिफरेंट होगा तो हम जो है ये जीरो के इक्वल नहीं ले सकते। तो इस तरह जो है एस यहाँ पे कोई भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो सकता है, they do not occur at the same point. तो हमारे पास क्योंकि, अ, यहाँ पे अभी हमने देखा था कि सेम प्लेस पे तो डेल एक्स जीरो था, तो उस फार्मूले की जगह पुट करना है तो हमारे पास omega zero minus v del t आ जाएगा, omega zero v minus del t आ गया, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास है दो इवेंट्स अकर हो रहे हैं लेकिन ये सेम टाइम पे हो रहे हैं। अगर सेम टाइम होगा या सेम स्पेस होगी तो वो ज़ीरो के इक्वल होगा। अगर डिफरेंट टाइप होगा या डिफरेंट प्लेसेस होगी तो वो जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा। तो यहाँ पे डिफरेंट प्लेसेस है जो कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है, तो हमारे पास initial frame of reference they are not simultaneously, तो यहाँ पे जो है हम डेल एक्स की जगह पे ज़ीरो पुट कर देंगे, बाकी सेम यही वाली इक्वेशन आ जाएगी। ठीक है, तो आप लोग के हेडर्स भी क्लियर होगा तो वहाँ से आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। I hope आपको इसकी समझ आ गई होगी। एक और बात स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो सके। और अगर आप मेरी ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मेंशन है what's app group का, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट नंबर सेकंड आ जाता है। पॉइंट नंबर थ्री और फोर में भी कुछ इक्वेशंस को ड्राइव किया गया है स्पीड ऑफ लाइट को यूज़ करते हुए, टाइम्स को और जो है वो वेलोसिटी को यूज़ करते हुए। लास्ट लेक्चर में भी हम यही पढ़ते आए हैं कि आइंस्टाइन ने कहा था कि टाइम जो है वो फिक्स नहीं है। अगर कोई भी बॉडी या कोई भी ऑब्जेक्ट जो है स्पीड ऑफ लाइट के लिहाज से मूव करता है, ट्रैवल करता है, तो टाइम जो है वो कांस्टेंट रह जाता है, यानी टाइम जो है वो रुक जाता है। तो अब इसकी एक एग्जांपल ये भी है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब सफ़र मेराज पे गए थे तो उस वक्त जो है वो टाइम रुक गया था और वो कि बुराक पे गए थे और बुराक जो है वर्ड बुर्क से निकला है जिसका मतलब होता है बिजली। अब ये जो है क्योंकि बिजली की रफ्तार से जा रहे, बहुत ज़्यादा रफ्तार थी उसकी, तो तब जो है वो टाइम रुक गया था। तो ये चीज़ थोड़ी सी ना आइंस्टाइन के इक्वेशंस को भी प्रूव करती है कि आइंस्टाइन ने कहा था कि टाइम जो है जब स्पीड ऑफ लाइट के लिहाज से कोई भी ऑब्जेक्ट मूव करता है तो वो जो हम ये कह सकते हैं कि टाइम कांस्टेंट हो जाता है या रुक जाता है। तो ये चीज़ जो है वो इस चीज़ को प्रूव करती है। नेक्स्ट जो है ना ये फाइनल इक्वेशंस बनाई हुई है, ये आपके जो है वो एटलीस्ट फोर फोर पेजेस की डेरिवेशन है, उसके बाद फाइनल क्वेश्चन आपके पास आती है। तो ये आपके एमसीक्यूज आपको पता है कि बेस्ड होगा, आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो गए पेपर में, ऑब्जेक्टिव बेस होगा, तो आप लोगों को जो है वो ज़्यादा इसके डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी अगर मैं आपको करवाती हूँ इतने लंबे तो ये एटलीस्ट जो है वो एक एक लेक्चर वन से टू आवर्स का होगा। तो short lectures का मतलब ये होता है कि आपको इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन किया जाए। तो इसकी जो फाइनल क्वेश्चन है आपने ये याद कर लेनी है कि ये हमारे पास आई के इक्वल है और आई यहाँ पे जो है इंटरवल लाइट लाइक है। ठीक है, यहाँ से फाइव पॉइंट देखिए, the time separation is large, अगर टाइम जो है लार्ज होगा यानी आई हमारे पास इन्वर्टिबल लाइट लाइक जो है वो ग्रेटर देन होगा तो वही call the interval time like, तो हम कहेंगे कि इंटरवल टाइम लाइक है। और अगर हमारे पास आई लेस देन है, स्पेस सेपरेशन है, वहाँ पे टाइम सेपरेशन था, यहाँ पे स्पेस सेपरेशन है तो इंटरवल स्पेस लाइक होगा। और आपको पता है कि इंटरवल स्पेस लाइक में आई जो है वो लेस देन होगा जीरो के। तो ये आपने बेसिकली आप एमसीक्यूज में आ सकता है। और अगर आई हमारे पास जीरो के इक्वल है तो हम कह सकते हैं कि ये इंटरवल लाइट लाइक है।
इसी तरह if an interval time like is one frame, it is the time like in all other frame as well. If interval between two events is time like, the their time ordering is absolute. और इसी तरह जो है वो इंटरवल स्पेस लाइक का होगा तो हमारे पास दो इवेंट जो है वो डिपेंड्स करेंगे फ्रेम पर from which they are observe, जो कि ऑब्जर्व कर रहा होगा उस फ्रेम पर रिप्रेजेंट करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट नंबर सिक्स पे आप लोगों को जो है वो एक एग्जांपल दी हुई है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। सेवन में वर्ल्ड लाइन की डेफिनेशन है जो कि आपके एमसीक्यूज में आ सकती है। The trajectory of a body as it moves through the space time, यानी कोई भी बॉडी जो कि स्पेस टाइम के पाथ पे मूव कर रही है, ट्रैजेक्टरी जो है वो रास्ते को हम कह सकते हैं, तो उसको वर्ल्ड लाइन कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास डॉपलर इफेक्ट आ जाता है, ये आप लोगों ने अपने एफएससी में पढ़ा होगा, बहुत ज़्यादा ईजी है।
डॉपलर इफेक्ट को समझने के लिए एक एग्जांपल करते हैं। फॉर एग्जांपल जो है यहाँ पे आपके पास जो है वो एक स्पीकर है, ठीक है, यहाँ से जो है कुछ साउंड्स की वेव्स निकल रही है और यहाँ पे एक ऑब्जर्वर है जो कि इस साउंड को ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो वेव्स निकल रही है, जैसे जैसे ये जो ऑब्जर्वर है ये इस स्पीकर के पास आएगा वैसे वैसे जो है वो इस साउंड की फ्रिक्वेंसी बढ़ती जाएगी, उसको ज़्यादा ऑब्जर्व करेगा और जितना ये दूर ऑब्जर्वर जाएगा तो उतनी ज़्यादा ही जो है उस उतनी कम फ्रिक्वेंसी इसको फील होगी। यानी ये स्पीकर के पास होगा तो साउंड की फ्रिक्वेंसी इसको ज़्यादा फील होगी, जैसे जैसे दूर जाएगा तो उसकी फ्रिक्वेंसी जो है साउंड की कम फील होगी। तो ये बेसिकली यही जो है वो एक डॉपलर इफेक्ट है, ठीक है। और आपको जो है ना इसका फार्मूला आना चाहिए, यहाँ पे जो मेंशन है आप वो देख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो आता है मोमेंटम। मोमेंटम इसको समझने के लिए सबसे पहले तो आपको law of conservation of momentum का पता होना चाहिए क्या है। फॉर एग्जांपल दो ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और दोनों जो है मूव कर रहे हैं, एक को यू ए का नाम दिया गया और दूसरे को यू बी का, या कोई भी हम कह सकते हैं बॉडी का या ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहे हैं। और जैसे ही ये दोनों एक दूसरे से टकराएंगे, कोलिजन के बाद का जो इसका मोमेंटम होगा और टकराने से पहले का जो इसका मोमेंटम होगा वो हमेशा कंजर्व रहेगा। यानी ये यहाँ पे कोलाइड एक दूसरे से टकराए और उसके बाद ये अलग अलग हो गए, तो जो इनका जो है बिफोर कोलिजन से मुराद कि टकराने से पहले का मोमेंटम और टकराने के बाद का मोमेंटम हमेशा कंजर्व्ड होता है। तो हमारे पास law of conservation of momentum की जो फार्मूला है वो आपको पता है कि P is equal to P जो बेसिकली यहाँ पे मोमेंटम को रिप्रेजेंट कर रहा है is equal to M U या एम वी भी कह सकते हैं, यानी एम यहाँ पे मैस है और वी जो है वो वेलोसिटी हो सकती है कि वो टकराने से पहले उस ऑब्जेक्ट की उस बॉडी की क्या वेलोसिटी थी और टकराने के बाद उसकी क्या वेलोसिटी है। यहाँ पे इन सब चीज़ों को डिस्क्राइब किया गया है जो कि मैंने आपको समझा दी है ऑलरेडी। अब इसके अलावा यहाँ पे जो है वो आप देख सकते हैं M A mu A plus M B mu B है। ये बेसिकली जो है वो क्योंकि दो बॉडीज है जो कि आपस में कोलाइड कर रही है, तो M A mu A plus M B is equal to mu B, ये फर्स्ट बॉडी का मोमेंटम है और ये सेकंड बॉडी का मोमेंटम है। इसका मतलब है कि टकराने से पहले किसी बॉडी का मोमेंटम और टकराने के बाद जो है इसका मोमेंटम इक्वल होता है, यानी कंजर्व्ड रहता है। तो मैस जो है वो कंजर्व्ड है। मैस इसलिए उन्होंने कंजर्व्ड कहा है क्योंकि
मैस जो है वो टकराने से पहले किसी भी ऑब्जेक्ट का वो भी सेम रहता है, टकराने के बाद भी किसी भी ऑब्जेक्ट का मैस सेम रहता है। यहाँ पे इस सारे को करने का मकसद ये है कि उन्होंने कहा था कि रिलेटिविस्टिक थ्योरी जो है वो किस तरह मोमेंटम को चेंज करती है। अब ये इसका आंसर ये है, अब यहाँ पे you prime है जो कि आपको ये वैल्यू दी गई है, इसी तरह जो है वो यू के भी आपको वैल्यू दी हुई। आपने सिंपली क्या करनी है, इनको इनमें पुट कर देनी है। ये जो आपके पास इक्वेशन है, जैसे आप पुट करेंगे तो इसमें जो कटिंग होती है, कटिंग होने के बाद हमारे पास ये फाइनल इक्वेशन आएगी जो कि M A U A U A prime plus M B U prime B is equal to M C U prime C plus M C U prime. ठीक है, तो इसका मतलब ये है ये वाली इक्वेशन इस वाली इक्वेशन के इक्वल नहीं है। जब इक्वल नहीं है तो हम कह सकते हैं कि momentum will not be conserved relativistically. ठीक है, यहाँ पे ये म्यू जो है you basically ये वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है वी को, यानी वो बॉडी जो है कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कितनी वेलोसिटी से कितनी स्पीड से आ रहा है। बेसिकली जो मोमेंटम है कंजर्व तभी होता है जब वो बॉडी जो है एक रैंडम मोशन में हो, यानी वो एक कांस्टेंट स्पीड से आ रही हो, यानी दोनों ऑब्जेक्ट सेम स्पीड से हो। अब नेक्स्ट है ये हमारे पास ओल्ड डेफिनेशन के मुताबिक तो मोमेंटम कंजर्व नहीं होता रिलेटिविस्टिकली भी, लेकिन जो हमारे पास नेक्स्ट अब न्यू डेफिनेशन है इसके accordingly conservation momentum holds by finding substitutable new definition of momentum. New definition जो है वो कुछ दो प्रॉपर्टीज रखती है। पहली हमारे पास ये है कि at low speed it must reduce to the old one, यानी कम स्पीड पर अगर दोनों जो है वो आपस में कोलाइड करती है तब मोमेंटम कंजर्व हो सकता है, या तमाम स्पीड्स पर मोमेंटम कंजर्व हो सकता है। इसमें सिंपल हमने जो है पिछले अभी जो डिस्कस किया है उसमें मोमेंटम होता है P is equal to M U. U वहाँ पे हमारे पास जो है आपको पता है वेलोसिटी है, एम मास है, लेकिन क्योंकि दो ऑब्जेक्ट है इस वजह से ये इस फॉर्म में लिखा गया है। लेकिन न्यू डेफिनेशन जो कि हमारे पास स्पीड ऑफ लाइट से है तो न्यू डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली इसके साथ लगेगा P is equal to omega M U, यानी ये हमारे पास ओल्ड डेफिनेशन है। P यहाँ पे जो है मोमेंटम को रिप्रेजेंट करता है, न्यू डेफिनेशन के दौरान इसके साथ जो है वो ओमेगा का साइन लगेगा। तो हमारे पास इसमें सिर्फ डिफरेंस क्या आएगा, सेम एज आप देख सकते हैं ये वाला जो है, सॉरी ये वाले अगर मैं आपको दिखा सकूँ अभी, ये जो अभी हमने पढ़ा ये वाला इक्वेशन और ये वाली नीचे वाली जो इक्वेशन है ये बिल्कुल सेम है, इसमें सिर्फ डिफरेंस इतना सा है कि इसमें साथ में गैमा लगा हुआ है, यानी स्पीड ऑफ लाइट के साथ मूव करें तब हमारे पास मोमेंटम जो है वो कंजर्व्ड होगा। तो बस इसमें ये डिफरेंस था बेसिकली। बाकी जो है आप नेक्स्ट हमारे पास लेवल पॉइंट है, इसमें जो है वो आपको पता है कि काइनेटिक एनर्जी भी हमेशा कंजर्व्ड होती है, यानी कांस्टेंट रहती है। काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन और K is equal to one over two M V square आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे हम एज अ वेलोसिटी को यू ले रहे हैं तो you square आएगा, ये कंसिस्टेंस उस फॉर्म पे नहीं होगी रिलेटिव मैकेनिक्स में। ठीक है, तो ये हमारे पास बस आपने ये याद रखना है कि रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स पे काइनेटिक एनर्जी भी कांस्टेंट नहीं होती लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के मुताबिक। और आपको पता है कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या वर्क डन होता है, वर्क डन आपको एफ डी एक्स के इक्वल है, तो बाकी आपको जो है वो ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट है हमारे पास, ये आपने अच्छे से करना है क्योंकि इसमें से पॉइंट एम सी क्यूज आ सकते हैं।
A particle with mass has energy m c square, यानी एक पार्टिकल है जिसकी मास एनर्जी एम सी स्क्वायर है। आपको पता है कि E is equal to m c square Einstein एक इक्वेशन है, और even though it is at rest, और ये अगर रेस्ट की हालत में होगी तो इसको कहेंगे रेस्ट एनर्जी। तो ये आपके एमसीक्यूज में आ सकता है। सी वेरी लार्ज क्वांटिटी होती है, even a small m corresponding to a very large energy. We trap this as follows, suppose all the masses could somehow be converted into energy, the amount of energy equal to mc will be released. तो आपके पास ये भी आ सकता है कि E is equal to MCQs में एम सी स्क्वायर जो है आपका एग्जैक्ट आंसर होगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। नेक्स्ट लेक्चर्स के लिए आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह आपके फाइनल टर्म से पहले 41 से 45 लेक्चर्स की सीरीज़ को कंप्लीट कर दिया जाएगा। और स्टूडेंट्स जो है अगर आप ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक को आप व्हाट्सएप का ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।